सबसे पहले हज के अंदर जो विजडम्स हैं, हिकमतें हैं, वो हिकमतों को हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली चीज, जब एहराम कोई पहनता है हज के अंदर, अब वो एहराम के अंदर एक टाइप की हम्बलनेस पैदा होती है एक इंसान में। मान लो कि कोई एक इंसान सिले हुए कपड़ों का आदी है, उसकी सहूलत होती है। अब यहाँ पे टू अनफिटेड क्लॉथ्स होते हैं, जो दो ऐसे कपड़े हैं जो एक इंसान एक से इजार बनाता है, दूसरा ऊपर रखता है। तो ये जो दो कपड़े हैं, इसके अंदर जिस तरह से कुर्ता हो, शर्ट हो, जिसकी आदत होती है लोगों को, अब वो जो लिबास का आदी है वो उससे हटकर एक दूसरा ही लिबास है। और क्या मामला है, आप खुद देख सकते हो कि अमीर हो, करोड़पति हो या गरीब हो, सबके सब दिखने में सेम लिबास में दिखते हैं, सेम दिखते हैं। और आप देखोगे कि पूरे के पूरे सारे लोग जो एहराम में साथ में होते हैं, इससे क्या होता है कि ऊंच नीच पूरी तरह से खत्म हो जाती है कि इंसान में। इंटरनेशनल तौर पर कई बार क्या होता है, इंटरनेशनल तौर पर देखें ना तो बाज लोगों को अपनी नेशनैलिटी का गुरूर होता है कि हमारा पासपोर्ट की ये वैल्यू है। और हम जानते हैं कि बाज़ लोगों में रंग का होता है कि हम गोरी चमड़ी हैं या हम काली चमड़ी वाले हैं या हम फलां चमड़ी वाले हैं। कुछ लोगों को अपने बालों के रंग का गुरूर होता है, कुछ लोगों को अपने आंखों का रंग का गुरूर होता है, कुछ लोगों को अपने माल का गुरूर होता है। तो जो भी गुरूर हो एक इंसान में, जब वो देखता है वो बाकी सब इंसानों के साथ ऐसे एक पूरे मिक्स्ड है, इसके अंदर पूरी तरह से मिक्स्ड है, यानी कि सारे लोग एक साथ में, तो फिर क्या होता है, वो ऊंच नीच, वो गुरूर सब खत्म हो जाता है। ये हज की हिकमतों में से है। और हम ये देखते हैं कि एक इंसान को इस चीज से गुजरना ही चाहिए। क्यों गुजरना चाहिए? क्योंकि उसके इतने सारे फायदे हैं, उसके इतने सारे फायदे हैं उसकी जिंदगी में, उसकी लाइफ में इतने सारे बेनिफिट्स हैं। और हम ये देखते हैं कि जब साथ में जब लोग आते हैं, अब काबे का तवाफ करना ऐसा ही नहीं कि एक जगह बैठना है सिर्फ, तो बात अलग होती, अगर एक जगह से बैठना होता तो तो कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन जब सब लोगों को तवाफ करना है, और जब तवाफ करते हैं तो क्या होता है, कॉमन सी बात है कि जब तवाफ करते हैं ना, तो कोई हो सकता है किसी को कुछ ठोकर लग जाए, किसी के पाँव पे कोई चढ़ जाए। और देखा जाता है कि जो हज और उम्रा करने जो लोग आते हैं, कितना ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल का सब्र होता है उनमें। आप खुद देख सकते हो, ये बात ऐसी नहीं है जो मैं बताऊं और आप समझ जाओ। आप खुद वहां जाके एक जनरल तौर पर देखिए, ओपन माइंड से देखिए, और आप देखोगे कि कितना, क्योंकि लोगों का फोकस होता है पूरा अल्लाह की तरफ, उनकी इबादत में फोकस होता है, अल्लाह के सामने आए हैं वो, वहां पे खास लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक जो तलबिया है, जो हज करने जा रहे हैं तो जो तलबिया पढ़ रहे हैं, उसके अंदर एक जो स्पिरिचुअल मैसेज होता है, वो मैसेज के अंदर एक इंसान पूरी तरह से अब्जॉर्ब्ड होता है। अब उसके अंदर थोड़ी बहुत दिक्कत, परेशानी, ये सब चलती है। इससे क्या होता है कि इंसान के अंदर हम्बलनेस पैदा होती है, इनकिसारी पैदा होती है, उसके अंदर तवाज़ो पैदा होता है, ह्यूमिलिटी पैदा होती है, उसका गुरूर टूटता है।
और क्या होता है, उसका ताल्लुक अल्लाह ताला से जुड़ता है। तो हम ये देखते हैं कि एहराम में ये सारे लोग जब साथ में हो, देखिए आप ये समझिए बात कि जब सबको चलना है और तवाफ़ करना है, तो तवाफ़ करने में क्या होता है, एक अलग एक्सपीरियंस होता है। हाँ, जाके बैठे हैं तो अलग एक्सपीरियंस है, वो भी एक बहुत बेहतरीन एक्सपीरियंस है, लेकिन तवाफ़ करने में तो बात ही अलग है। तो हम ये देखते हैं कि कई सारे बेनिफिट्स हैं, कई सारे बेनिफिट्स हैं। अब ये कुछ हिकमतें हैं जो हम समझ सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हो सकता है किसी को समझ में आए, हो सकता है किसी को ना समझ में आए, लेकिन उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं जो इंसान खुद महसूस कर सकते हैं अगर वो वहाँ पर खुद उसमें मौजूद हो, वो क्राउड में जब वो मौजूद हो। तो हम देखते हैं इसके अंदर जो सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं एहराम के अंदर, कि जैसे आपको एक मुतय्यन वक्त के लिए आपको अपने बाल को आप ट्रिम नहीं कर सकते हैं, नाखून ट्रिम नहीं कर सकते हैं, आपको सर पे भी टोपी नहीं पहनना है, हाँ, यानी उसके अंदर रिस्ट्रिक्शंस हैं, स्टिच कपड़े नहीं पहनना है, रिस्ट्रिक्शंस हैं। अब इस रिस्ट्रिक्शन के अंदर एक एहसास एक इंसान में आता है कि कैसे महसूस होता है। जैसे रमज़ान में जब रोज़े रखते हैं तो एक इंसान को महसूस होता है कि जो लोगों के पास खाना नहीं है वो लोगों पे क्या बीतती है। यहाँ पर हज के अंदर जब इस तरह से एक इंसान गुजरता है तो उसे एक एहसास होता है कि क्या चीज़ से बहुत सारे इंसान गुजरते हैं जिनके पास वैसे लग्जरी वाले कपड़े नहीं होते, जिनके पास बेसिक सी चीजें होती है, वो कैसे रहते हैं। आप खुद वैसे रह रहे हो एहराम के अंदर, और सब लोग वैसे ही, सबके सब एक जैसे लिबास में एक जैसे ही दिखते हैं, ऊंच नीच सब खत्म। इंटरनेशनल तौर पे पूरी तरह से जब मिक्स होते हैं लोग तो गुरूर खत्म, उसके अंदर सारी ऊंच नीच खत्म, अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब एक चीज होती है तालीम थियोरेटिकल तौर पे सिखाए कि देखो कोई ऊंचा नहीं, कोई नीचा नहीं, सब एक जैसे हैं, सब इंसान बराबर है, सब आदम की औलाद है, थियोरेटिकल भी सिखाया गया। लेकिन जब प्रैक्टिकल तौर पर जब नमाज में खड़ा किया गया, जब हज में एहराम में सारे इंसानों को, सब मुल्क के कंट्रीज के लोगों को जब बुलाया गया एहराम के अंदर, तो फिर क्या हुआ, वहां पर प्रैक्टिकल तौर पर वो चीज खत्म होती है। और याद रखिए कि चंद लोगों के दिलों में भी यहाँ पे जो पैगाम होता है उसका असर बाकी लोग भी लेते हैं, क्योंकि वो लोग उस असर को वापस लेके आते हैं, अपने मुल्कों में वापस लेके आते हैं। तो एक ये बहुत बड़ा फायदा हम देख रहे हैं एहराम में साथ में जब होते हैं। इसके अंदर ये भी एहसास होता है कि एक इंटरनेशनल कम्युनिटी है मुसलमानों की, कि मुसलमान जो ऐसा नहीं है कि कोई एक मुल्क में है, कोई एक जगह पर है, कोई एक नेशनलिटी वाले हैं, कोई एक कंट्री वाले हैं, ऐसा नहीं है। एक एहसास होता है कि दुनिया के लोगों में कितने सारे मुख्तलिफ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मुस्लिम्स होते हैं, क्योंकि कहाँ से कहाँ तक के लोग आते हैं। कोई अमेरिका से होगा, कोई अफ्रीका से होगा, कोई मलेशिया से होगा, कोई रशिया से होगा, कोई इंडिया से होगा, सब अलग-अलग तरह के लोग एक साथ में जब वो दिखते हैं तो एहसास होता है कि मैं इस बहुत बड़ी फैमिली का हिस्सा हूँ। और एहसास होता है कि इंसानों के अंदर किस तरह से अल्लाह ताला ने इंसानों को बनाया, अलग-अलग इंसानों को, और किस तरह से इंसान उस चीज़ में एक साथ में मिलकर रहना चाहिए इंटरनेशनल तौर पर। तो आप इस बात को महसूस कर सकते हैं जब वहां जाएं कि एक बहुत बड़ी फैमिली का हिस्सा है। आज हम जानते हैं कि दुनिया के अंदर जो 800 करोड़ लोग बसते हैं उनमें से तकरीबन 200 करोड़ मुस्लिम्स हैं।
तो वो 200 करोड़ में से कुछ-कुछ सैंपल्स वहाँ पे मौजूद होते हैं। कुछ-कुछ लोग हर जगह से आए हुए होते हैं और अलग-अलग तरह के लोगों को देख करके एक एहसास होता है कि कितनी बड़ी कम्युनिटी है। इससे क्या होता है कि दिल को मजबूती मिलती है, एक बड़ा विजन पैदा होता है, बड़ी चीज़ का एहसास होता है कि किस तरह से ऊपर वाले ने, अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए जो दीन दिया, जो रास्ता दिया, उस पर सारे लोग किस तरह से अपने तौर पर चलने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, तो ये बात हम देख रहे हैं। एक अगली चीज़ हम देख सकते हैं कि ये सफ़र में ज़ाहिर सी बात है कुछ डिफिकल्टीज होती है, कुछ मुश्किलें होती है। और हज के अंदर क्या होता है, आपको एक ही जगह नहीं रहना है कि आप मक्का में जाकर रह रहे हैं, वापस आ रहे हैं। हज के अंदर जाकर हम देखते हैं शुरुआत होती है मिना जाना है, जो मक्का के करीब है मिना की एरिया, वहाँ पे खेमे होते हैं, टेंट्स होते हैं, जो आप देख रहे हैं ऊपर, तो टेंट्स होते हैं। फिर मिना से जो अलग-अलग जो मरहले, अरफात जाना है, फिर मुज़दलिफ़ा जाना है, फिर वापस मिना आना है, जमरात को कंकड़ मारना है, मक्का जाके तवाफ़ करना है, जो सारी चीज़ें हैं। अब इसके अंदर भी एक तरह से हम देखते हैं कि लोग एक दूसरे को देखते हैं, एक दूसरे को महसूस करते हैं, एक दूसरे से अच्छी चीज़ें सीखते हैं, एक दूसरे से कई चीज़ें मिलती है और वो चीज़ के अंदर ही एक इंसान जाकर प्योर होता है, पाक होता है। उसके अंदर जो उसको अपने आप को रोकना है, क्या मामला है कि फला यरफुस वला यफसुक, तो हम देखते हैं जो इस बारे में मामला है कि उसमें जिदाल ना हो, आर्ग्यूमेंट्स ना हो, उसमें झगड़ा ना हो, उसमें कोई बेहयाई ना हो। तो जिस तरह से मामलात है, तो एक इंसान एक अंदर अपने आप से भी लड़ रहा होता है, अपने आप को कंट्रोल कर रहा होता है। कुछ हो जाए तो भी अपने आप को कंट्रोल करना, इसके अंदर सीखते हैं लोग, इसके अंदर सीखते हैं। तो जैसे मैं आपको मिसाल दूं कि हम लोग एक जोक कहते हैं लोगों को, क्या कहते हैं, मैं हज ट्रेनिंग जब करता हूँ ना, तो तब लोगों को ये बात बोलता हूँ। मैं कहता हूँ अगर आप मक्का में गए थे, मक्का का होटल रूम जो होता है, तो अक्सर लोगों की कोई ना कोई शिकायत होती है अपने टूर वाले के साथ कि आपने तो ऐसा बोले थे, ये ऐसा रूम है वगैरह। अब जब मिना के खेमे में जाता है, जब मिना के अंदर टेंट में रहना है, कई लोगों के साथ शेयरिंग करना है, तो तब जाके मक्का का होटल रूम अच्छा लगने लगता है। और बाज लोग मिना के खेमे में भी बोलते हैं कि अरे बहुत तंग है, कम जगह है वगैरह। लेकिन जब वो लोग अरफात के खेमे में पहुंचते हैं, अरफात के अंदर भी एक खेमा होता है जिसमें उससे कम फैसिलिटी होती है, मीना के खेमे से कम फैसिलिटी होती है। तो जब अरफात के खेमे में पहुंचते हैं तो मीना के खेमे की कदर हो जाती है। और जब मुज़दलिफ़ा पहुंचते हैं तो मुज़दलिफ़ा में तो कोई खेमा ही नहीं होता है, हाँ, कोई खेमा ही नहीं होता है। तो वहां पे क्या मामला होता है, वहां पे तो आसमान है और आप जमीन, और कुछ लोग अपना पर्सनल तौर पे खेमा कैरी करें तो करें, लेकिन मोस्टली तो क्या होता है, आसमान के नीचे लोग सोते हैं। तो जब मुज़दलिफ़ा में वहां पर सोना होता है तो तब जाकर <laughs> अरफात के खेमे की, मिना के खेमे की और मक्का के होटल रूम की और आपके पास घर में जो घर होगा उस सब की कदर हो जाती है। तो यहाँ पर ये सारी डिफिकल्टीज में ही एक इंसान निकल के आता है, पूरी तरह से उभर के आता है, एक इंसान सुधर के आता है, चेंज होके आता है।
जब वो सारी ग्राइंडिंग से गुजरता है ना, सोने को भी जब तपाया होता है तो तब जाके सोना चमकता है ना। तो ये सारे बेनिफिट्स होते हैं, ये सारे फायदे हैं हज के। और एक एहसास होता है, एक और बात देखोगे कि जब दुनिया के अलग-अलग जगह से लोग आते हैं, अब किसी जगह पर ऐसा होता है कि दीन का इल्म है, दीन की मालूमात है, और कोई ऐसी भी जगह होती है जहां पे दीन का इल्म ना होने की वजह से बाज लोग ऐसी कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं, कोई ऐसी चीज कर रहे हैं, मान लो कि शिर्क हो, उसमें बिदत हो, हाँ, और कोई ऐसी चीज हो जो हराम चीज हो, बाज लोग कर रहे हैं, ऐसा होता है। तो अब यहाँ पर जब एक साथ में आते हैं तो लोगों को एक मौका मिलता है इस्लाह करने का। और खास तौर से आप देखोगे कि मक्का और मदीना जो है ना, वो लर्निंग के हब रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से। पेशन गोई भी है कि मक्का और मदीना ये ऐसी जगहें रही है हमेशा से जहाँ पे इल्म रहा है, स्कॉलर्स रहे हैं, वहाँ पे दीन की तालीम रही है, वहाँ पे लोग स्टडी करते आए हैं। और आप देखोगे पिछले सालों में भी जो लोग, कई सारे लोग हज करने जाते हैं, वहां जाके आते हैं तो चेंज होके आते हैं, कोई किताब लेकर आते हैं, कोई चीज सीख कर आते हैं। बहुत सारे लोग, मैं नहीं कह रहा हूँ सबके सब, लेकिन बहुत सारे लोग कुछ अच्छा असर लेकर आते हैं जिससे उनको जिंदगी में फायदा होता है। तो अब आप देखो कि वो इंटरनेशनल तौर पर जब लोग अपने अपने शहरों से निकल के आए लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते हुए, तो जब वो आए अल्लाह के पास तो एक तो तकवा फील कर रहे हैं, अपने आप को सुधार रहे हैं, अपने अंदर चेंजेस ला रहे हैं, लेकिन साथ साथ में दीनी इल्म भी लेकर जाते हैं, कुछ बात सीख के भी जाते हैं बहुत सारे लोग। इससे क्या होता है, उम्मत में एक पॉजिटिव चेंज आता है। तो ये मैंने चंद हिकमतें बताई, मैं और चीजें आपको बताना चाहता हूँ एक और प्रेजेंटेशन के तहत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस क्लिप की फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर आएं। iPlus TV ने एक नया यूट्यूब चैनल शुरू किया है जिसका नाम है iPlus TV ikhtilaf Ka Hal। इस चैनल पर सिर्फ इख्तिलाफी मसाइल पर वीडियोस आएगी, लेकिन दलाइल के साथ और भाईचारगी के साथ। आपको मैं दावत देता हूं कि आप भी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें और नोटिफिकेशन आइकन को ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह।